नमस्ते, टेस्टी कायां बनाना में मैं बनना आप सब का हर्दी स्वागत करती हूँ आज मैं आप लोगों के साथ बैंगन और टामाटर का एक तम क्विक भरता बनाने की रिस्पी शेयर करने जा रही हूँ एक बार ये भरता बना कर खाओगे न हपते में एक बार तो जरूरी बना कर खाओगे बिलीव में इतना टेस्टी और इतना इजी है बनाना इसको चलम शुरू करते बनाना बैंगन का क्विक भरता बनाने के लिए मैंने यहां पर ले लिया है हाफ बैंगन बड़े साइज का था आदे का दूसरा रेसेपी बनाया है और आदे का हम बरता बनाएंगे तीन कली लासन ले लिया है बड़े साइज का तीन हरा मिर्च ऐसे स्लिट कर दिया है बीच से और एक बड़े साइज का टमाटा टमाटा रॉर ले सकते हो और आउंड दो टेबल स्पून हम धनिया यूज करेंगे और ये बैंगन को हमने वाश करके प्रॉपर अच्छे से ले लिया है साइड का ये निकाल देंगे हम एंड देन बीच से हम इसको थोड़ा सा हाफ कर देंगे हाफ ताकि भुन्ने में थोड़ा सा आसानी हो ना हमें इस तरह से यहां पर मैंने रग दिया है कड़ाई इसमें हम आराउंड तो टेबल स्पून मस्टर्ड आल डालेंगे सर तेल पसंद करते हो वो ढ़ाल सकते हो लेकिन भरता वगर सर्सो के तेल में ज्यादा टेस्टी होता है तेल घरम हो गया है ये बैंगन डाल देंगे इस तरह से टामाटर जो है बेज से मैं और नहीं यसको भी अट राल देंगे और उछलेगा ये ठोड़ा सा अका और घ़र लेसन डाल करके हमें भुनना है इस तरह से थोड़ी देर के बाद हम इसको पल्टेंगे इसमें निर्चा और लेसन हो गया है निकाल लेंगे टमाटर भी अल्मोस्ट होई गया है थोड़ा सा हम बेंगन को पलट देते हैं फिर कवर कर देंगे टमाटर भी हो गया है थोड़ा समय ने उपर से नमक डाल दिया है ताकि जल्दी बेंगन सौफ्ट हो जाए टमाटर का जो स्कीन है न हम निकाल लेंगे उपर से इजली निकल जाएगा निकाल लेंगे बाकी अभी थोड़ा कसर इसमें बाकी अभी पकाना है यह बैंगन भी पक गया है फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसका भी स्कीन हम निकाल लेंगे जितना निकल पाएगा उतना हम निकाल लेंगे इसले निकल जाता है यह साइड काम काट करके निकाल लेंगे या तो कड़ाई में आप यह काम कर सकते हो या तो आप बाहर निकाल करके कर सकते हो तो अब सेम ही कड़ाई में मैं यह भरता बनाओं कि मैश करके फ्लेम को फिर से आन कर दिया है स्टेल काडाई रहता है थोड़ा जादा सम्हालना पड़ता है पर एकदम जला हुआ नहीं है एकदम पढ़िया सोना वाला फ्लेवर हाया इसमें पटेटो मैशर लेंगे इसे सब खुछ मैश कर देंगे ये मिर्चा लहसन वगर अगर अब एक साथ ही मैंने डाल दिया है या पटेटो मैशите नहों आपके पास तो आप बाएर भी मैश करके में ढाल सकते हो या ग्लास का टोरी से मेश कर सकते हो मैश करने के बाद ऊपर से हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे फ्लेम को मैंने मीडियम पे कर दिया है नमक अभी तक डाला नहीं था थोड़ा सबही भुनने के टाइम पे मैंने बैंगन में डाला हुआ था and then थोड़ा सा दो पिंच जितना मैंने अमचुर का पौड़ा डाला है यह औप्शनल है आप चाय तो इसको skip भी कर सकते हैं टमाटर डाला हुआ है अब हम अच्छे से और मैश करके दो मिनट हमें भुन लेना है और मसाला अगर मैं आपको डालना है ना इसमें हल्दी धनिया मिर्चे का पाड़र वो सब डाल सकते हो लेकिन एकदम साधा सिंपल बना रही हूं जो टेस्ट इसका आएगा ना वो मसाले वाले का टेस्ट और इसका टेस्ट एक तम जमीन आसमान का फरक पड़ता है यह भरता बन करके रेडी हो गया है उपर से हम थोड़ा साहरा धनिया डाल देंगे मिक्स करके दूसरे बरतन में हम निकाल लेते हैं यह रहा भरते का फाइनल लुक एक तम एजी और जल्दी बनने वाला यह है भरता की रेसिपी अब इसको चाहे आप बाटी के साथ खा सकते हो या तो रोटी पराठा के भी साथ इसको एंजॉय कर सकते हो कैसी लगी यह भरते की रेसिपी अच्छा लगा होगा न प्लीज जैसा भी लगा हो कॉमेंट सेक्शन में लिखके मुझे ज़रूर बताना मेरे इस वीडियो को मेरे इस रेसिपी को जादा जादा शेयर लाइक जो नए होगे इस चैनल पर प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर देंगे मैं आप लोग को नेक्स रेसिपी साथ मिलती हो थेंक्यू बाई